हम सबका सपना होता है कि यार घर बैठे बैठे करों पैसे कमाते तो कितना मज़ा आता तो आज मैं आपको ऐसे इंसाने कहानी सुनाता हूं जो कि जिसने अपने बैटरूम में बैठे बैठे अपने 10 लाग को 1000 करोर के उपर बनाया वो भी सिफ 8 सालों में तो आज वीडियो में हम देखेंगे मिलियनर ट्रेडर तकेशी कोतेगावा की कहानी और उनकी ट्रेडिंग सस्टम को और जो उनके trading indicator है trading system है trading strategy है उसको हम Indian market stocks में apply करेंगे और check करेंगे क्या अगर हम उनके style को copy करें तो क्या हम भी profitable हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं तो आगे बनने से पहले अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो उसे बैल अकन जरूर दबये ताकि ऐसी जब इंट्रस्टिंग वीडियो आए तो आपको जरूर मिले तो तकेशी गुतिगाव हैं कौन और इनका background क्या है तकेशी गुतिगाव जापान के इचिकावा में इनका जन्म हुआ था 5 मार्च 1978 को 2001 मैने उने इस टॉक मार्च ट्रेड करना स्टार्ट किया तब बीर मार्कर चल रही थी और स्टार्टिंग में इनको थोड़ा बद प्रॉफिट रवा थोड़ा लॉस हुआ फिर लॉस से स सीखते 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 थोड़ा बद प्रॉफिट होने रगा पर इनका टर्निंग पॉइंट तब आया जब 2005 में उन्होंने ट्रेड लिया जिसमें उन्होंने मिलियंस कवाई वो ट्रेड था जेकॉम होल्डिंग का आई पियो तब रिसेंटली आया था मिजू सिक्यूर्ट इसके कमपनी ने एक ट्रेडर ने गलती से उनको ट्रेड करना था 6,10,000 के य будете युइंग रगकर और को सायल करते हैं तो इतने बड़े वज़े से स्ट तो प्राइस वापिस नॉर्मल पोजिशन पर आया आपने तो प्राइस भड़ा और तकेशी को उस ट्रेड से अकेले ट्रेड में 17 मिलियन डॉलर कमाये उन्होंने अब आते हैं उनके सबसे इंपॉर्डेंट पॉइंट वो है उनका ट्रेडिंग स्ट्रेडिजी उनकी इशू और 25-day moving average चले इन system और इंडिकेटर को 111 अपने stocks में कुछ apply करते हैं तो सबसे पहले इंडिकेटर है हमारा बॉलिंगर बैंड जो सबसे पहले ट्रेडिंग स्ट्रेडिंग करते हैं वो है बॉलिंगर बैंड बैंड काम कैसे करता है वो देख लेते हैं इसमें बीच से जो टाच हो की नीचे को आए तब आप सेलिंग कर सकते हैं तो और फार्म हम चेक कर लेते कि एक बार क्या काम कर रहा है कि नहीं करता हूं तो यह वाला पॉइंट में आप अगर देखेंगे तो यहां पर बन सकता है लेकिन आपको सेल कहा करना पड़ेगा मीन में करना अगर आप और प्रटादान की चान एकका कर सकते हैं और विख सकते हैं से और टिखेंगे तो यहां फे तो इस वाले में अगर हम 10 लेते 10 में से आपको 3-6 बार तो मिल गया तो लेकिन इसकी अच्छी नहीं लग दी और अब बाकि स्टॉक्स में आप जरूर वन बाएवन ट्राय कर सकते हैं कोवाले मंतलब नीचे वाला है कि जब अंगे जाता है इसमें इनकी बहुत बेच करता है लाइकUNG से chances होते हैं कि वहां से bounce back करता है और दूसरा तरीका यह है कि जब वह over bot में पहुंच जाता है तो over bot के बाद जो है वह नीचे को आने की कोशिश करता है तो इसमें reversal trade ज़रू बनते हैं तो अगर मैं आपको एक बार करके दिखाऊं तो मैं इसको बनार कर लेता है और बनार में देखते हैं यह जो भी नैथ बाइजेनेस हैं तो इसमें अब देखिए जिसे यहांप आपको बनेरते रह सकता है तो इसलिए जब वह नीचे को आने लगे या फिर ओवर सोल से उपर के जब जाने लगे ओवर बॉट से नीचे को आने लगे तभी आप ट्रेड लें तभी आपको उसमें प्रॉफिट हो सकता है अगले इंडिकेटर है वह हमारा वाल्यूम तो सिर्फ व हाँ एक important factor जरूर होता जिससे यह पता लगता है कि जो मूव है वह रियल है कि नहीं है जैसे कि अगर यह selling मूव देखो मैं तो यहां पर वाल्यूम बढ़ रहा है ठीक है तो हम मान सकते हैं कि जो है डिल्वी बेस सेलिंग हुई थी उसी तरह से जब हम आप मूव देखते ह ग्यंग सकते हैं अगर वाल्यूम कम है और जो मौन भीरिष दिखा रहा तोव फूर्पूर्स ब्रेक डाउन हो सकता है और इसी तरह पौस ब्रेक आउट भी हो सकता है चलो में आपको अगले इंडिकेटर दिखाता हूं तो इसका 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 वॉल्म से के बैसे पे सर्फ हम ट्रेड नहीं लिया जा सकता अब आते हैं जो उनका इंपॉर्टेडिंग इंडिकेटर है वह 25 डे मुविंग अबरेज में वह सेल और बाई तब करते हैं जब कोई भी स्टॉक जो है 25 मुविंग अबरेज से 10 परसेंट गिर जाता है या यहां पर अगर मैं सिब आपको मुविंग 25 डे मुविंग अबरेज में लगा रहा रहा है तो वन आर्के चार्ट में कर दिखाऊं तो इंडिकेटर आपका कहां क्रॉस ओवर देख रहा है आ बने सकते हैं बट अगर आप इसको बैक टैस करके देखेंगे तो आप पाएंगे कि काफी टाइम पर काफी जगह पर अगर आपने ऐसे पॉइंट्स पकड़े होते तो हां आप प्रॉफिटेबल ओवर दॉल हो सकते थे लेकिन तकीशी को टेगवा कभी भी सिर्फ एक इडिकेटर वो सेम बुलिश का दे रहा है तो आप उसको बाई कर सकते हैं तो सिंबल सी बात है कि जब 25 दे मुविंग आवरिज के वो नीचे जाता था था तो वह उसे बाई कर लेते थे और जब पूल बैक होता था जैसे बॉलिंगर बैंड तक या फिर 25 दे मुविंग ए ट्रेडिंग सिस्टम को जानने के लिए सब्सक्राब इसे चैनल को और यह वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताएए